हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? सो, आज की क्लास में हम बात करने वाले हैं हमारे केमिस्ट्री के नेक्स्ट टॉपिक की, जो कि होने वाला है एटम, यानी हम बात करेंगे एटॉमिक स्ट्रक्चर की। ठीक है बेटा? सो बेसिक से स्टार्ट करते हैं। जैसे कि आपको पता ही है कि कंपटीशन में नाइन टेंथ का केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायो पूछा जाता है, तो लेवल हमारा नाइन्थ और टेंथ का ही होने वाला है। ठीक है? सो एटॉमिक स्ट्रक्चर्स में सबसे पहले बेटा हम बेसिक जानकारी लेंगे एटॉमिक स्ट्रक्चर में कि एटम क्या होता है। ठीक है ना? एटम क्या होता है सबसे पहले हम इस पे बात करेंगे। एटम को बेटा हिंदी में कहा जाता है परमाणु। ठीक है, परमाणु कहा जाता है एटम को। सो, यहाँ पे आप अपनी स्क्रीन पे भी देख सकते हैं, यहाँ पे बताया गया है कि atom is the smallest particle of an element. Last class में मैंने एलिमेंट बताया था, एलिमेंट क्या होता है? तत्व। तो एलिमेंट का, ठीक है, मान लेते हैं ये एलिमेंट है और ये एलिमेंट का सबसे स्मॉलेस्ट पार्टिकल, ठीक है ना, सबसे छोटे पार्टिकल को क्या कहा जाता है बेटा? एटम कहा जाता है। ठीक, which can participate in any chemical reaction, जो किसी भी किसी भी रासायनिक अभिक्रिया में क्या कर सकता है बेटा? भाग ले सकता है, पार्टिसिपेट कर सकता है, लेकिन लेकिन can not exist in an independent state, लेकिन स्वतंत्र अवस्था में नहीं रह सकता। ठीक है ना, इंडिपेंडेंट स्टेट पे नहीं रह सकता। ठीक है, और इलेक्ट्रिकली वो क्या होते हैं ना, एटम न्यूट्रल होते हैं। बेटा देखिए कितने सारे क्वेश्चंस बन रहे हैं, कौन इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होते हैं, कौन जो होते हैं रिएक्शन, केमिकल रिएक्शन में पार्टिसिपेट जो है कर सकते हैं लेकिन इंडिपेंडेंट नहीं रह, रह सकते हैं, या फिर एलिमेंट का स्मॉलेस्ट पार्टिकल क्या कहलाता है। बेसिक बेसिक क्वेश्चंस बहुत बेसिक तरीके से आपके एग्जाम्स में जो है पूछे जाते हैं। सो, फिर से एक बार रिवाइज कर लेते हैं। <clears throat> Atom क्या है बच्चों? What is atom? Atom किसी भी एलिमेंट का सबसे छोटा पार्टिकल होता है और ये जो होता है बेटा किसी भी केमिकल रिएक्शन में पार्टिसिपेट कर सकता है लेकिन स्वतंत्र नहीं रह सकता। दूसरी चीज कि ये इलेक्ट्रिकली क्या होते हैं? न्यूट्रल होते हैं। बात समझ में आ गई? सिंपल सी चीज थी, क्या है एटम। अब हम बात करेंगे मॉलिक्यूल क्या होते हैं। मॉलिक्यूल मतलब जिसको बेटा हिंदी में कहते हैं अणु। ठीक है, मॉलिक्यूल क्या होते हैं? सो मॉलिक्यूल की बात करें बेटा, the smallest particle of an element और compound which can exist in an independent state is called molecule. बात समझ में आ रहा है?
कि ऐसा एलिमेंट का, किसी भी तत्व का वो छोटा सा छोटा पार्टिकल्स, तत्व के साथ यौगिक भी बोल रहा है, किसी भी यौगिक का या फिर किसी भी तत्व का वो छोटा से छोटा कण पार्टिकल्स जो हमारा देखने को मिल रहा है कि स्वतंत्र अवस्था में रह सकता है, यानी तत्व तथा यौगिक का वो छोटा से छोटा कण जो स्वतंत्र अवस्था में रह सकता है उसे हम क्या कहते हैं बेटा? उसे हम अणु कहते हैं। उसे हम क्या कहते हैं? अणु कहते हैं। और परमाणु किसे कहते हैं बेटा? परमाणु किसी तत्व का वो छोटे से छोटा कण होता है जो किसी भी रासायनिक अभिक्रिया में भाग ले सकता है, परंतु स्वतंत्र, स्वतंत्र जो कि अणु रह सकता है, इंडिपेंडेंट रह सकता है, लेकिन ये इंडिपेंडेंट नहीं रह सकता। यही दोनों में क्या है बेटा? बेसिक एक डिफरेंट है। नाउ अब हम बात करते हैं एटॉमिक वेट की, यानी परमाणु भार क्या होता है, ठीक है ना, परमाणु भार क्या होता है, ठीक। So atomic weight of an element, किसी भी एलिमेंट, किसी भी तत्व का एटॉमिक वेट जो होता है इज अ नंबर, वो एक नंबर होता है जो क्या शो करता है, जो शो करता है कि how many times heavier an atom of that element is than 1/12 the mass of an action of carbon 12 और 1008 part of the mass of hydrogen। ठीक है, यानी किसी तत्व का परमाणु भार, ध्यान से समझने की कोशिश करिएगा स्टूडेंट, किसी तत्व का परमाणु भार वो संख्या होती है बेटा, क्या होती है बेटा? नंबर होती है, वो संख्या होती है जो ये प्रदर्शित करती है, जो ये क्या करती है, शो करती है कि एलिमेंट का एक परमाणु, ठीक है, एक परमाणु कार्बन 12 के परमाणु के 1/12 भाग द्रव्यमान अथवा हाइड्रोजन के 1008 द्रव्यमान से कितना गुना भारी है। बात समझ में आ गई? इसी को कहा जाता है परमाणु भार। ठीक है, चलिए ठीक है, नाउ आगे बढ़ते हैं। तो मॉलिक्यूलर वेट में हम ये कह सकते हैं कि किसी पदार्थ का अणुभार वो संख्या है जो ये प्रदर्शित करता है कि उस पदार्थ का एक अणु उस पदार्थ का एक अणु कार्बन 12 के एक परमाणु के एक बटा बारह भाग से कितना गुना भारी है। ये हमारा मॉलिक्यूलर वेट हो जाता है। ठीक है, ये क्या हो जाता है बेटा? ये हमारा मॉलिक्यूलर वेट हो जाता है। अब हम पढ़ेंगे मोल कॉन्सेप्ट। नेक्स्ट हमारा हेडिंग होगा मोल धारणा। मोल कॉन्सेप्ट क्या होता है बेटा? मोल कॉन्सेप्ट एक मोल किसी भी निश्चित सूत्र पर, ठीक है, किसी भी निश्चित सूत्र वाले पदार्थ की वो राशि है, ठीक है ना, वो राशि होती है जिसमें उस पदार्थ की इकाई सूत्र की संख्या उतनी ही है, ठीक है ना, इकाई सूत्र की संख्या उतनी ही है जितनी शुद्ध कार्बन 12 आइसोटोप के ठीक 12 ग्राम परमाणु की संख्या होती है। ये मोल कॉन्सेप्ट होता है। Mole is that amount of a substance of any fixed formula in which there are in many formula unit of that substance as there are atom, atom in exactly 12 gram of pure carbon 12 isotope. तो ये होता है बेटा क्या? मोल कॉन्सेप्ट। ठीक है, ये क्या होता है बेटा? मोल कॉन्सेप्ट होता है। अगर हम मोल के यूनिट की यानी मोल इकाई का मान निकालेंगे तो मोल इकाई का मान कितना होता है बेटा? ये याद रखना है आपको, ये आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। कितना होता है? 6.022 मल्टीप्लाई 10 टू दी पावर 23। ठीक है, यानी कार्बन के 12 ग्राम या एक मोल में आपने क्या किया, 6.022 मल्टीप्लाई 10 टू दी 23 एटम आपने क्या किया, देखा। इसी को बेटा आवोगाद्रो संख्या कहते हैं। याद रखना, क्वेश्चन पूछा जा सकता है आवोगाद्रो संख्या कितनी होती है या मोल कॉन्सेप्ट की वैल्यू कितनी होती है। कितनी होती है बेटा? 6.022 मल्टीप्लाई 10 टू दी पावर 23। ठीक है, चलिए नेक्स्ट मोल के बारे में जान लेते हैं। मोल जो होता है बेटा एक सिंबल होता है, ठीक है ना, मोल एक प्रतीक होता है। मोल की संख्या एवं द्रव्यमान दोनों का प्रतीक होता है, ठीक है। और 1967 में मोल को इकाई के रूप में एक्सेप्ट किया गया था, वो सन था 1967। और ट्वेंटी सेंचुरी में, ठीक है, मॉडर्न, अ, रिसर्च के रिजल्ट से J J Thomson, Rutherford, Chadwick scientist ने ये प्रूव भी कर दिया था कि एटम जो होते हैं बेटा वो क्या होते हैं, विभाज्य होते हैं और वो तीन मूल कणों में से मिलकर बने होते हैं, जिसे कहा जाता है बेटा इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। ये इन तीनों ने रिसर्च से क्लियर कर दिया था आपके साइंटिस्ट ने। ओके, एक यहाँ पे इंपॉर्टेंट नोट भी है जो आपको जानना पड़ेगा। इंपॉर्टेंट नोट क्या है कि सबसे पहले इलेक्ट्रॉन के आवेश का सफलतापूर्वक निर्धारण जो है वो जिस साइंटिस्ट ने किया था उनका नाम था मिलिकन। मिलिकन ने क्या किया था, तेल की बूंदों का यूज किया था अपने एक्सपेरिमेंट में और उन्होंने ही सबसे पहले एक्सपेरिमेंटली इलेक्ट्रॉन के चार्जेस का पता लगाया था, जिसके लिए वो सक्सेस भी रहे। ओके, नाउ नेक्स्ट पॉइंट में क्या बता रहा है कि जो इलेक्ट्रॉन होती है बेटा, ये वेव नेचर, जिसको हम हिंदी में क्या कहते हैं, तरंग प्रकृति की खोज, मतलब इलेक्ट्रॉन के वेव नेचर की डिस्कवरी जिस साइंटिस्ट ने की थी बेटा, डिस्कवरी से भी आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। डी ब्रॉगली उनका नाम था, जिन्होंने क्या किया था बेटा, जिन्होंने इलेक्ट्रॉन के वेव नेचर को डिस्कवर किया था। दूसरी चीज पॉजिस्ट्रॉन, ठीक है ना बेटा, पॉजिस्ट्रॉन की खोज किसने, सॉरी प्रोजेस्ट्रॉन की खोज किसने, पॉजिस्ट्रॉन की खोज किसने की थी, एडरसन ने। किसने की थी बेटा, एडरसन ने किया था। और इंडियन साइंटिस्ट जिनका नाम था सत्येंद्र नाथ बासु, या आप कह सकते हैं सत्येंद्र नाथ बसु ने के नाम पर ही स्पेशल मूल कण, ठीक है ना, स्पेशल जो होता है पार्टिकल्स, ठीक है, बोसॉन, ठीक है, क्या नाम है बेटा, बोसॉन का नाम रखा गया था। तो the special fundamental particles boson is name after the Indian scientist Satyendra Nath Basu, उन्हीं के नाम से ये रखा गया था। क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि बोसॉन का नाम किस साइंटिस्ट के नाम पे रखा गया था। Next, nearly massless and chargeless particles neutron were discovered by Pauli 1930 and there is a rotation in it. लगभग द्रव्यमानहीन और आवेशहीन पार्टिकल्स न्यूट्रॉन की खोज जो है पॉली ने बेटा 1930 में किया था, ठीक है। दूसरी चीज है कि रदरफोर्ड का जो न्यूक्लियर एटॉमिक मॉडल, ठीक है ना, नाभिकीय परमाणु मॉडल की बात अगर करें तो रदरफोर्ड और उनके कुछ स्टूडेंट्स हेंस गेगर और अर्नेस्ट मार्सडेन ने गोल्ड की बहुत ही पतली सी पत्ती पर, ठीक है ना, गोल्ड की बहुत ही छोटी पतली पट्टियों पर बीटा रेज यानी बीटा कणों के बौछार कर परमाणुओं का नाभिकीय मॉडल प्रस्तुत किया। क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि परमाणुओं का नाभिकीय मॉडल किसने दिया और परमाणुओं का नाभिकीय मॉडल किसकी पत्ती पर किया गया था, सोना, चांदी, ठीक है ना, इसके अलावा एल्यूमिनियम, ऐसे करके आपसे पूछा जा सकता है। ठीक है, अकॉर्डिंग टू दिस मॉडल, इस मॉडल के अनुसार, मॉडल क्या कहता है बेटा, पहला कि परमाणु का धनावेश तथा अधिकांश द्रव्यमान एक अति अल्प क्षेत्र में ही केंद्रित होता है बेटा, एक ही जगह पे वो क्या होता है, कंसंट्रेट होता है, कंसंट्रेटेड होता है। और परमाणु के इस अति अल्प भाग को रदरफोर्ड ने क्या नाम दिया, रदरफोर्ड ने इसको नाम दिया कि ये है बेटा क्या, न्यूक्लियस, यानी इसी को कहा जाता है नाभिक। क्या कहा जाता है बेटा, नाभिक, जो किसी भी परमाणुओं का, ठीक है, परमाणुओं का जो धनावेश और अधिकांश द्रव्यमान एक जो छोटे से एरिया में आपको देखने को मिलता है कि पाया जाता है, कंसंट्रेटेड होता है, उस एरिया को ही कहा जाता है न्यूक्लियस। नाउ यहाँ पे एक फिर से एक नोट आ गया, इंपॉर्टेंट नोट को ध्यान देना है कि रदरफोर्ड ने कैलकुलेशन करके दिखाया कि ये न्यूक्लियस की जो आयतन होती है परमाणु के कुल आयतन की तुलना में बहुत ही ज्यादा कम होती है, ठीक है। और इस पर्टिकुलर एटम का जो रेडियस होता है बेटा, जो इसकी त्रिज्या होती है वो ten to the power minus ten metre होती है, जबकि आपके इस न्यूक्लियस का जो रेडियस होता है वो ten to the power minus fifteen metre होता है। क्वेश्चन यहाँ पे पूछा जा सकता है कि एटम का रेडियस कितना होता है, न्यूक्लियस का रेडियस कितना होता है और किसने रेडियस को डिस्कवर किया। दूसरा पॉइंट बेटा कि न्यूक्लियस के चारों ओर इलेक्ट्रॉन जो होता है बेटा वो सर्कुलर पाथवे में यानी घूम, पाथवे के फॉर्म में होता है, जिसे कहा जाता है कक्ष यानी ऑर्बिट, ठीक है, जो तेजी से घूमता है, यानी the electron move rapidly around the nucleus in the circular path, ठीक है, कॉल्ड ऑर्बिट। एंड इलेक्ट्रॉन और न्यूक्लियस आपस में कह सकते हैं आकर्षण के स्थिर बलों द्वारा बंधे होते हैं, मतलब कि ये इलेक्ट्रॉन और ये जो न्यूक्लियस होते हैं एक दूसरे से इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स कहते हैं इसको बेटा, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स के अट्रैक्शन से ही बाइंड होता है, इन दोनों के बीच में इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लगता है।
ठीक है। इसके अलावा इस मॉडल की बात जो कि हम कर रहे हैं, रदरफोर्ड का मॉडल है जिसने, जिसमें हमने इतने सारे पॉइंट्स पढ़े। इस मॉडल के कुछ डीमेरिट्स हैं, कुछ दोष हैं, वो भी देख लेते हैं। रदरफोर्ड एटॉमिक मॉडल किसी भी एटम के स्थायित्व की व्याख्या उन्होंने, ठीक है, पूरी तरीके से उन्होंने स्टेबिलिटी नहीं बताई, स्टेबिलिटी को प्रॉपर तरीके से एटम का एक्सप्लेन नहीं वो कर पाए। दूसरा डीमेरिट ये था कि ये जो मॉडल इलेक्ट्रॉनिक स्ट्रक्चर्स के बारे में कुछ भी उन्होंने इस, इस मॉडल में उन्होंने इलेक्ट्रॉनिक स्ट्रक्चर्स के बारे में कुछ भी नहीं बताया, और इससे ये पता नहीं चलता कि इलेक्ट्रॉन, मतलब ये हालांकि इन्होंने स्ट्रक्चर नहीं बताया था इसीलिए ये पूरा क्लियर नहीं हुआ कि इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन जो होता है नाभिक के चारों ओर किस प्रकार वो विद्यमान है, ठीक है ना, किस प्रकार वो एग्जिट कर रहा है, और इनका जो है आप कह सकते हैं ऊर्जा क्या है, कितनी एनर्जी है, ठीक है ना। This model does not describe anything about the electronic structure and that is it does not tell how this electron exits around the nucleus and what is their energy. वो नहीं बता सकती, उन्होंने नहीं बताया, ये एक दूसरा डीमेरिट था, ठीक है। नाउ नेक्स्ट हम बात करेंगे बेटा परमाणु क्रमांक, जिसको हम क्या कहते हैं, एटॉमिक नंबर। सो किसी भी एलिमेंट के एटॉमिक एटम, ठीक है, न्यूक्लियस में उपस्थित प्रोटॉन के नंबर्स को कहते हैं। ध्यान से समझने की कोशिश करिएगा। The number of protons, the number of proton present in the atomic nucleus of an element is called atomic number. बात समझ में आ रही है, इज कॉल्ड एटॉमिक नंबर। दूसरी चीज है मास नंबर, ठीक है, द्रव्यमान संख्या इसको हिंदी में कहते हैं। सो, किसी परमाणु के नाभिक में उपस्थित प्रोटॉन और न्यूट्रॉन को अगर आप जोड़ दो, ऐड कर दो, तो उसे हम एटॉमिक नंबर कहते हैं। The sum of the number of proton, मतलब अगर आपको किसी भी आ, कह सकते हैं किसी भी परमाणु का परमाणु संख्या निकालना है तो उस परमाणु के प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की संख्या को आप क्या कर दो, ऐड कर दो, तो आपको मास नंबर पता चल जाएगा। और एटॉमिक नंबर पता करने के लिए आप क्या करोगे, प्रोटॉन की नंबर, जो एटॉम, एटम में जो प्रोटॉन के नंबर्स हैं ना प्रेजेंट हैं, वो आपके क्या हो जाते हैं, एटॉमिक नंबर, मतलब कि किसी तत्व के परमाणु नाभिक में उपस्थित प्रोटॉनों की संख्या जो उस परमाणु के नाभिक में उपस्थित है। तो प्रोटॉन की संख्या अगर आपको पता करना है तो आपको ये देखना पड़ेगा कि उस एटम के अंदर न्यूक्लियस में की संख्या कितनी है, प्रोटॉनों की संख्या कितनी है, सॉरी।
नाउ मास नंबर, देखिए मास नंबर के लिए मैंने अभी फॉर्मूला भी बताया, प्रोटॉन के नंबर्स को और न्यूट्रॉन के नंबर्स को ऐड कर लीजिए, आपको मास नंबर पता चल जाएगा। नेक्स्ट आपका हो गया द्रव्यमान संख्या, यानी कह सकते हैं क्वांटम नंबर्स। क्या कह सकते हैं? Quantum numbers. So quantum numbers में क्या बता रहा है? स्पेक्ट्रम रेखाओं की सूक्ष्म प्रकृति समझाने तथा इलेक्ट्रॉन की ठीक ठीक स्थिति का वर्णन करने के लिए चार क्वांटम संख्याओं का यूज किया जाता है, ठीक है ना बेटा। तो जब भी हम किसी भी स्पेक्ट्रम के, ठीक है, स्पेक्ट्रम के रेखाओं की एक माइक्रो स्ट्रक्चर्स को जानने की कोशिश और समझने की कोशिश करते हैं, उसके लिए इलेक्ट्रॉन के लोकेशन को, उसके पोजीशंस को जो है हमें स्टडी करना होता है। उसकी स्टडी के लिए हमें क्वांटम संख्या की नीड होती है, जो कि चार होती है। ओके, नाउ अभी हम बात करते हैं principle, principle of quantum numbers, यानी यहाँ पे प्रिंसिपल ऑफ क्वांटम नंबर्स को आप एन से डिनोट करेंगे, जो कि एक पॉजिटिव कह सकते हैं इंटीजर्स होती है, ठीक है, जिसकी वैल्यू एक, दो, तीन, चार, पाँच कुछ भी हो सकती है। एन का जो वैल्यू होगा अगर बढ़ेगा तो उसके बढ़ने से जितने भी ऑर्बिटल्स के नंबर्स हैं बेटा, ठीक है ना, ऑर्बिटल्स भी की संख्या भी क्या होंगी बेटा, वो भी बढ़ेंगी, याद रखिएगा। इसे एन स्क्वायर से आप रिप्रेजेंट कर सकते हैं। सो इलेक्ट्रॉन की जो मेन एनर्जी लेवल होती है उसको प्रदर्शित ये करती है, और एन के बढ़ने से ऑब्वियसली ऑर्बिट भी, ऑर्बिट की एनर्जी भी क्या होगी, बढ़ेगी। नेक्स्ट, नेक्स्ट है बेटा एजीमुथल क्वांटम नंबर, जिसको आई से डिनोट करते हैं। ये इलेक्ट्रॉन ऑर्बिट की आ, कह सकते हैं एक ट्राई डाई, थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर्स को शो करती है, ठीक है। और इसका न्यूनतम जो वैल्यू होता है, इसकी जो मैक्सिमम वैल्यू कह सकते हो वो क्या होती है, जीरो होती है, ठीक है। और मैक्सिमम जो होती है बेटा माइनस वन होती है। न्यूनतम जो होती है, मिनिमम जो होती है वो जीरो होती है, मैक्सिमम जो होती है बेटा माइनस वन होती है। नेक्स्ट है बेटा मैग्नेटिक क्वांटम नंबर्स, ठीक है, चुंबकीय क्वांटम संख्या। इसको बेटा एम से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है, इसको एम से रिप्रेजेंट करते हैं। ये उप ऊर्जा स्तरों के कक्ष यानी ऑर्बिट्स को प्रदर्शित करती है, यानी कह सकते हो कि ये सब एनर्जी लेवल के ऑर्बिट्स को शो करती है।
ठीक है, the value of m depends on the value of I. यहाँ पे m की जो वैल्यू होती है वो किस पे डिपेंड करती है, I के वैल्यू पे डिपेंड करती है। और अभी हमने देखा I किसकी वैल्यू होती है, एजीम्यूटल क्वांटम की वैल्यू होती है, उसी पे ये डिपेंड करती है, ठीक है। और for some I the value of m range जो होती है बेटा वो प्लस वन से माइनस वन तक होती है, ये इसकी वैल्यू होती है, इंक्लूडिंग जीरो भी आप ले लीजिए। नेक्स्ट आते हैं चक्रण क्वांटम संख्या, स्पाइन क्वांटम नंबर, ठीक है। 1925 ने जॉर्ज ने इसको डिस्कवर, जॉर्ज और कुछ उनके फ्रेंड्स थे गाउट्सपिट, इन्होंने इसको खोजा हुआ था, ठीक है। और ये इलेक्ट्रॉन की जो क्वांटम नंबर्स होती है इसको एमएस से डिनोट करते हैं। ये इलेक्ट्रॉन के चक्रण की दिशा को शो करती है कि इलेक्ट्रॉन किस डायरेक्शन में जो है वो क्या कर रहा है बेटा, स्पाइन कर रहा है। तो किसी चुंबकीय क्वांटम की संख्या के लिए चक्रण क्वांटम जो संख्या होती है एस का मान जो होता है बेटा plus one by two to minus one by two होता है। यहाँ पे एक फिर से इंपॉर्टेंट नोट याद रखना है, the basic equation of quantum mechanics जो कि प्रपोज किया था किसने, इन साइंटिस्ट का नाम था बेटा जिन जिन्होंने दिया हुआ था श्री स्क्री सॉरी श्रीडिंजर, ठीक है। For this he received the Nobel prize in physics in 1933। इसके लिए उनको नोबेल प्राइज भी मिला था 1933 में। नेक्स्ट है पाउली का अपवर्जन नियम, पाउली एक्सक्लूजन प्रिंसिपल, जो कि 1925 में आया था। इस लॉ के, इस नियम के अकॉर्डिंग, ठीक है, एक दिए गए एटम में किन्हीं दो इलेक्ट्रॉन के लिए चारों क्वांटम संख्याओं की जो वैल्यू होती है वो इक्वल नहीं हो सकती। अतः यदि दो इलेक्ट्रॉन एन, आई और एम के मान एक ही हो तो उनका जो कह सकते हैं स्पाइन होगा बेटा, उनका जो रोटेशन होगा, स्पेशली चक्रण जो होगा वो क्या हो जाएगा बेटा, ऑपोजिट हो जाएगा। नेक्स्ट है हुंड का मैक्सिमम मल्टीप्ली मल्टीप्लिसिटी रूल, ठीक है। इस इस रूल के अकॉर्डिंग इलेक्ट्रॉन तब तक, ठीक है ना, तब तक जो है पेयर नहीं होते जब तक कि आप कह सकते हो कि रिक्त कक्ष प्राय, ठीक है, वैकेंट ऑर्बिटल जो होता है वो अवेलेबल नहीं होता। अर्थात जब तक ये पॉसिबल है इलेक्ट्रॉन जो होता है वो तब तक क्या होते हैं आपको देखने को मिलेंगे कि वो अनपेयर्ड ही रहते हैं।
हाइजेनबर्ग की अनिश्चितता का सिद्धांत, ठीक है, हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल, ठीक है। सो, uh, इनके अकॉर्डिंग देखा जाए तो किसी भी पार्टिकल की जो पोजीशंस होती है और उसकी जो वेलोसिटी होती है वो एग्जैक्ट जो है असंभव है, मतलब एग्जैक्ट पोजीशन और एग्जैक्ट वेलोसिटी जो है वो स्टिमुलेसली होती है, ठीक है। नाउ आफवाऊ का नियम, ठीक है, इस नियम के द्वारा एलिमेंट्स के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, आप देख सकते हो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास इसी को कहते हैं, ठीक है। एटॉमिक ऑर्बिटल आप देख रहे हो यहाँ पे कॉन्फ़िगरेशन ऑफ इलेक्ट्रॉन कहा जाता है। सो इस लॉ के द्वारा एलिमेंट्स के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखने के विभिन्न परमाणु ऑर्बिट ऑर्बिटल्स की एनर्जी बढ़ने की सीक्वेंस, मतलब जिस हिसाब से एनर्जी इंक्रीज हो रही है ऑर्बिट की उस हिसाब से यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन दिया गया है और इस ये रूल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ही देता है। नेक्स्ट आते हैं बेटा आइसोटॉप में, ठीक है, जिसे समस्थानिक कहा जाता है। समान परमाणु क्रमांक परंतु डिफरेंट परमाणु द्रव्यमान। तो जब परमाणु जो है एटॉमिक मास जो है डिफरेंट है बट आपके परमाणु क्रमांक जो है सेम है, तब उसको आइसोटॉप कहते हैं। और आइसोटॉप को प्रोटॉन की संख्या जो होती है उसमें आपको क्या देखने को मिलती है, इक्वल होती है, बट न्यूट्रॉन की संख्या डिफरेंट होती है। जैसे एग्जांपल में आप देख सकते हैं, ठीक है, इसमें आपके क्या है, न्यूट्रॉन की संख्या क्या है आपकी डिफरेंट है, प्रोटॉन की संख्या क्या है बेटा, सेम है। सो केमिकल रिएक्शन में सभी आइसोटॉप एक सा बिहेवियर करते हैं, लेकिन इस इनके जो फिजिकल कैरेक्टर होते हैं वो आपके क्या होते हैं, डिफरेंट होते हैं। So the element with the largest number of the isotope is polonium. ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, पोलोनियम का जो है आइसोटॉप सबसे लार्जेस्ट होता है। नेक्स्ट आते हैं समभारी आइसोबार। सो समान परमाणु द्रव्यमान, जस्ट उसका ऑपोजिट कर लीजिए, अब परमाणु द्रव्यमान समान होगा, परमाणु क्रमांक भिन्न होगा, तो हम उसे क्या कहेंगे बेटा, ऐसे परमाणुओं को हम आइसोबार यानी समभारी कहेंगे। आप एग्जाम्पल देख सकते हैं। आइसोटोन, ठीक है, जिन परमाणुओं में न्यूट्रॉन की संख्या क्या होती है बेटा, इक्वल होती है, उन्हें आइसोटोन कहते हैं, ठीक है। इन दोनों परमाणुओं, आप एग्जाम्पल में देखिए one H three two H four, ठीक है, न्यूट्रॉन की संख्या इनमें क्या है, सेम है। इन दोनों परमाणुओं के नाभिक में न्यूट्रॉन की संख्या क्या है, दो दो है। आइसोइलेक्ट्रॉनिक, ठीक है, आइसोइलेक्ट्रॉनिक जिन आयंस और परमाणुओं के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास समान होते हैं, ठीक है, उन्हें हम आइसोइलेक्ट्रॉनिक कहते हैं। एग्जाम्पल भी आप देख सकते हैं, इनमें इलेक्ट्रॉन की आयन की संख्या क्या होती है बेटा, समान होती है, ठीक है। तो ये रहा बेटा आज का चैप्टर जो कि हमने एटम पढ़ा। इससे आगे के जो टॉपिक्स है उसको मैं आगे की क्लास में कवर कराऊंगी। तो आज के लिए बेटा इतना ही, थैंक यू।